हेलो फ्रेंड्स, तो एक्सपायरी है और हम देख रहे हैं क्या सिनेरियो बन रहा है बाजार का। bank nifty ने थर्टी सेवन थाउजेंड को ब्रेक कर दिया है। आज वो तीसरा सिनेरियो बना था जिसको हमने कल डिस्कस नहीं किया था। कल हमने डिस्कस किया था कि अगर छत्तीस आठ सौ के पास ओपन होता है और थर्टी तो थर्टी सेवन थाउजेंड में अच्छा खासा डेवलपमेंट होगा और थर्टी सिक्स सेवन हंड्रेड में होगा, या फिर मार्केट गैप अप होता है थर्टी सेवन थाउजेंड के ऊपर तो वो तेज़ी बनाएगा थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड की तरफ के लिए। पर जो तीसरा सिनेरियो था कि वो मार्केट थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास ओपन हुआ, फिफ्टी पॉइंट प्लस या माइनस हो तो हम मानेंगे वो थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास ओपन हुआ, ठीक है। उसके बाद थर्टी सेवन थाउजेंड पर ओआई का डेवलपमेंट हुआ और मार्केट भी थर्टी सेवन थाउजेंड पर ही था और दोनों तरफ तीस तीस लाख का ओआई डेवलपमेंट हुआ। ये इसको मैंने बताया था अभी टेलीग्राम पे कि दोनों तरफ तीस तीस लाख का है। तो जिस भी दिन ऐसा होता है तो आप मान के चलिए मार्केट एक तरफ ब्रेक करेगा ही करेगा, वहीं पे नहीं घूमेगा, ठीक है। तो इसने अपसाइड में ब्रेक किया, कल हमको दिख गया था कि मार्केट पॉजिटिव है। तो जब इस तरह का मार्केट होता है और एक ही जगह पे ओआई का डेवलपमेंट होता है और वो ब्रेक करके एक तरफ निकलता है, तब फिर उस तरफ की तेज़ी बन जाती है, ठीक है। इस केस में हमको क्या करना चाहिए, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी यूज़ करनी है। यहाँ पर आज हम जो एक छोटी सी रेंज बनाते थे कि सैंतीस हज़ार से सैंतीस दो सौ के बीच में एक्सपायरी होगी या सैंतीस तीन सौ से सैंतीस एक सौ के बीच में एक्सपायरी होगी, वो कंडीशन आज नहीं बनेगी। आज एक डायरेक्शनल कंडीशन बनेगी और इसमें हम जज नहीं कर पाएंगे कि एग्जैक्ट एक्सपायरी कहाँ पर होने वाली है। वैसे मैं आपको हर वीक दिखाता हूँ कि ये ये एक रेंज है, इस रेंज के अंदर एक्सपायरी होगी, लेकिन आज वैसा सिनेरियो नहीं है, ठीक है। आज क्या सिनेरियो है, आज ये सिनेरियो है कि मार्केट अगर नीचे जाता है तो आपको बाई करना है। थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास आता है तो थर्टी सेवन थाउजेंड की कॉल को बाई करना है, या फिर आप थर्टी सेवन थाउजेंड की पुट को सेल कर सकते हैं, ठीक है। और ये ऊपर की तरफ कहीं भी जा सकता है, सैंतीस पाँच सौ तक भी ये जा सकता है। यहाँ से यहाँ पर कोई इसकी अपसाइड में कोई रुकावट नहीं है। थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड पे भले ही छब्बीस लाख का आपको वाई दिख रहा है, लेकिन इसको ख़त्म होते देर नहीं लगेगी जैसे ही तेज़ी आएगी तो। और अच्छा खासा डेवलपमेंट हुआ है यहाँ पर thirty seven thousand, thirty seven one hundred और टू हंड्रेड पे आप देख सकते हैं दो दो तीन दो दो ढाई ढाई हज़ार का ओ आई में चेंज हुआ है और अच्छा खासा डेवलपमेंट हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। अभी थर्टी सेवन थाउजेंड देखिए माइनस में चला गया, ये बत्तीस लाख से आधा हो गया, पंद्रह के नीचे आ गया, मतलब ये तो गया, इसने ब्रेक कर दिया, मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। और अगर हम Nifty का देखें तो Nifty का सिनेरियो वही है जो हर वीक रहता है।
जो मतलब हम हर वीक bank nifty में देखते हैं वही इस बार Nifty में है। सत्रह हज़ार छः सौ पर नाइन्टी सिक्स लाख का ओ है। इससे हमको ये दिखता है साफ साफ कि ये सत्रह छः सौ के ऊपर तो फ़िलहाल तो नहीं जा रहा। दूसरा अगर हम डाउन साइड में देखें तो सत्रह पाँच सौ में सेवेंटी एट लाख का है। तो इसमें हमारी रेंज बन रही है कि मार्केट की एक्सपायरी जो है Nifty की सत्रह छः सौ से सत्रह पाँच सौ के बीच में होगी। और जो मेन लेवल है जो हम ट्रेड करते हैं आयरन बटरफ्लाई, वो यहाँ पे आपका बन रहा है। क्या बन रहा है? सत्रह पाँच सौ पचास की कॉल और पुट दोनों सेल करके सत्रह पाँच सौ की पुट को बाई किया जाए और सत्रह छः सौ की कॉल को बाई किया जाए। मिनिमम लॉस की ये स्ट्रेटजी होती है जो हर हफ्ते बताता हूँ मैं। तो ये Nifty में बन रही है और इस हफ्ते ये bank nifty में नहीं बन रही है, ठीक है। bank nifty में एक तरफा मूव हो सकता है और मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल हो सकता है। तो यहाँ पर आज हम ये प्रिडिक्ट नहीं कर सकते bank nifty में कि ये इसकी रेंज है कि 500 से 300 के बीच में एक्सपायर होगा कि 400 से 200 के बीच में एक्सपायर होगा, ये आज हम बिल्कुल भी जज नहीं कर सकते, ठीक है। तो आज इसमें जो है वो आपका शॉर्ट आयरन बटरफ्लाई यहाँ पर नहीं बनेगा, ठीक है। यहाँ पर यही चीज़ किया जा सकता है कि मार्केट जैसे ही गिरता है तो बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी यूज़ करनी है, या फिर आप बाय की जगह में thirty seven thousand, thirty seven one hundred का कॉल पुट ऑप्शन भी सेल कर सकते हैं। अभी तक जो दिख रहा है उसमें ये दिख रहा है कि thirty seven, thirty seven one hundred, thirty seven two hundred तक ज़ीरो हो जाएगा। कल हमको कंफर्मेशन मिल गया था कि थर्टी सिक्स सेवन हंड्रेड भी ज़ीरो हो जाएगा। आज का कंफर्मेशन हमको क्या दिख रहा है यहाँ पे कि एटलीस्ट थर्टी सेवन one hundred तो ज़ीरो होना ही होना, ठीक है। अब ये ऊपर की तरफ कहीं तक भी निकल सकता है, कोई रोक टोक नहीं है इसमें। तो उसी हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी बनाइए आप। और अभी के लिए इतना ही। Thank you very much for joining.